हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ instant oats khichdi. अगर आपके पास कुकिंग के लिए टाइम नहीं हो तो आप इसको बहुत ही जल्दी बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम कुकर को गैस पे रखेंगे और कुकर गर्म होने पर घी डालेंगे। घी गर्म होते ही थोड़ी सी hing, जीरा, green chilli इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें बारीक कटा अदरक डालेंगे। अब इसमें बारीक कटा प्याज डालेंगे। फिर इसमें हल्दी और red chilli powder डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये लाइट ब्राउन ना हो जाए। अब इसमें बारीक कटा टमाटर, बारीक कटा गाजर, फिर फूलगोभी और थोड़ी सी ग्रीन मटर आप डाल, डालेंगे। आपके पास जो भी सीजनल वेजिटेबल है वो आप डाल सकते हैं। सब सब्ज़ी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ वन फोर्थ कप मूंग की दाल डाल रही हूँ। इसको मैंने अच्छे से धो करके ट्वेंटी मिनट्स पानी में सोक कर लिया था। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ हाफ़ कप instant oats डाल रही हूँ और इसको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ जितनी दाल डाली है उसकी डबल मैंने Oats डाली है। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद दो कप पानी डालेंगे, यानी जितने Oats डाले थे उसका फोर टाइम्स पानी डालेंगे। दो सीटी लगने तक इसे कुक करेंगे। अब ये बन चुकी है। देखिए कितनी यम्मी लग रही है। अब इसमें धनिया पत्ता और थोड़ा सा गरम मसाला डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारी Oats khichdi कितनी tasty और कलरफुल लग रही है। अब आप राइस khichdi की जगह Oats khichdi खाइए। ये टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा यमी है और Weight loss के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। आपको मेरी ये recipe कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।